आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं रेलवे टिकट के बारे में कि कैसे अपने नाम से बना रेलवे टिकट दूसरे के नाम पर ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। बहुत से लोग काफ़ी पहले ही टिकट करवा लेते हैं, लेकिन कुछ परेशानी के वजह से वो नहीं जा पाते हैं, जिससे उनको टिकट कैंसिल करवाना पड़ता है, जिसके लिए उनको कैंसिलेशन चार्ज भी देना पड़ता है। लेकिन अब भारतीय रेलवे के नियमों के अनुसार यात्री अपना कंफर्म टिकट पारिवारिक सदस्य जैसे कि माता-पिता, भाई-बहन, पुत्र-पुत्री, पति और पत्नी के नाम पर ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, लेकिन इसमें साले, साली, सास ससुर के नाम पर नहीं करवा सकते हैं ट्रांसफ़र। चलिए अब जानते हैं कि कैसे करेंगे ट्रांसफ़र। ट्रेन के प्रस्थान करने से 24 घंटे पहले रिजर्वेशन काउंटर पर टिकट और पहचान पत्र की फोटोकॉपी जमा कर टिकट अपने परिवार के किसी भी सदस्य के नाम पर ट्रांसफ़र का आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाता। लेकिन आपको बता दें कि ये वेटिंग या आरएसी टिकट पर यह सुविधा नहीं मिलती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न है, कोई भी सवाल है, तो आप हमसे कमेंट्स में सवाल पूछ सकते।